जैन में रामादल अखाड़ा परिशत के सादू संतों ने गुरुवार को सब्त सागर सफाई अभियान शुरू किया सादू संतों के इस अभियान में जनप्रतिनीदी और राजनितिक वस समाजिक दलों के सदल से भी शामिल हुए यहाँ प्रदेश के उत्ति शिक्षा मंदरी डॉक्टर मोहन यादव भाजपा विधायाक पारस जेन ने श्रमदान किया यहाँ पर शुरूवात में सफाई गाड़ी का पूजन किया गया और गोवर्धन सागर की सफाई करवाई गया और इस धरने का मुख्य उद्धेश है कि जो हमारे सब्द सागर है इनकी जो इस्तिती काफी दैनी है उसमें से गोवर्धन सागर की इस्तिती बहुत ही ज्यादा खराब है और इसमें तमाम घास ही घास खड़ा हुआ है तो चन सहयोग से शाशन प्रशाशन के तरप से जो भी जैसा सहयोग देना चाहिए जो समाज के लोग जो भी दे वो इसे गहरी करण और शुद्धी करण हो जो वर्तमान में स्थती हमारा तो एक ही उत्यस है कि जो शाशन के अभिलेक में जितनी भी एक शेत्रफल वर्तमान में है उसमें जो है कारी किया जाए और इसमें जल इकटा होके शुद्ध हो और परिटक के रूप में लोग देखे यहां पर आए और शहर के मद्द्ध में होने के नाते यह सब्थ सरोवर का बड़ा महत्व है पुर्षोत्तम मास होता he यहां पर हजारों महलाएं पूजा करने आती है ऑर इसलिए शुद्ध हो जाए तो उसमें पूजा करने में सहुल्यत रहेगी और उनकी धार में भावना को ठेस न पहुचेगी यह ने हमारा धरना प्रदसन चालू रहेगा यह इसको सुद्धी करन जो कर रहे हैं आज से प्रारम कराया है अब किस तरह से कितना सफ़ई होती है यह हम लोग सब प्रयास करें जल्दी से जल्दी इसमें सफलता मिले सभी ल म sought पूरे मना समाज लिए हैं पूरा मिले समाज प्रदस माया जी ज शतीज मिलना है हमारे हरियों मिलना जी यह सब लोग यहां पर उपस्तित है अभी है कुष संदीप जी जी है और हमार पंडित प्रदोष नेवल से लोग नहीं जो बोलेंगे उस सदे उतत पर रहेंगे पूरी इनके लिए प्रदोष नेवल से लोग यह पूरी परिश्ट सिक्ट्वारा गोल्दन सागर के लिए साथ दिन से धन्य पे बेटे थे चार दिन पहले हम आये थे में और अध्यक जी और इनकी जो बाज भी मांग थी कि सब तसागरों का जो अस्तित खत्म हो रहा है उसमें गोल्धन सागर का भी एक अस्तितु था बाकी सागर तो जुरूर पूरे हो गए लेकिन यह बहुत दिनों से अटका हुआ मामला था इसके कई कारण है एक कारण यह भी है कि इसमें कोर्ट में इसमें विवाद था हमने बातचीत करी है संत वर्दों ने भी बात कि कि जो कोड का मामला है उसको छोड़कर बाकी जगें जो खाली है उस पर निर्मान क्या किया जाए आज उसका हमने भूमी पूजन किया है पहले स्मार्ट सिटी में मुझे द्यान है कि इसके लिए जोड़ा गाया था तेरा करोड रूपे में मंजूर हुए लेकिन वह तो इसमें आप लोगों के और आपके परिवार का भी योगदान हो हम यह चाहते हैं उनकी कोई सब्सक्राइब करेंगे लेकिन यह सब जो करेंगा हमारे आधर्णी अखाड़ा परिसदी करेंगा हम आखाड़ा परिसद के पीचे आखाड़ा परिसद्र आवान किया सबी ल सागर में से जित्ते सागर पेले बने हैं उसमें से यह गोल्दन सागर एक अधियूति बनेगा वो सब्का योगदानों आल्थिक की विए जयों पड़ेगी तो हम आल्थिक जनता के बीच में जाएंगे यह जनता का ही दिया हुआ काम है मैं तो यह कि रहा हूं महंकाल वाबा के अंदर लेते हुए एक पाली का भी बराबर यह वस्तित रहें जिसके बाद बगीचा टाइप भी रहें और यहां पार जो परेटे के स्थान जिसा भी कोई करना चाहते हैं तो परेटे का क्योंकि महंकाल का जिस गती से बढ़़ा है उज्जेन यह सुभागी की बात है कि हमरे यहां जल सरचना के करण से उज्जेन जाना जाता था आज गोर्दन सागर विकास के लिए संतों का रामादल खड़ा परिशद ने जो अभियान चला है था मैं मानिस सांसद विधायक जी कांग्रेस के नेता बाकी समाज के नेता मुस्लिम समाज के नेता सब लोगों न अब यह तो मेरे को मालूम नहीं लेकिन लाखोर रुपे खटा हुआ